तो अगर आप अपना गेमिंग सेटप बिल्ड कर रहे हैं और अगर आपको कुछ चीजों की कम ही लग रही है तो जी यह हो सकता है कि आपका माइक्रोफोन जरूरू से मिसिंग हो और आप एक माइक्रोफोन के तालास में हो तो जी आप लोग बिलकुल ही सही वीडियो पे 2220 किया माइक्रोफोन का रिव्यू काफी सारे फीचर्स आपको इसमें देखने को मिलेंगे साती साती सथ में बता दूँ इसमें लाइटे वाइटे भी मिलने वाली हैं तो काफी अच्छा वीडियो होने वाला है मोइकि बारे में सब कुछ बात करेंगे और आपको बताएं अब यह माइक जो है ना यह लाइव स्ट्रीम, गेमिंग या फिर पॉड्कास्टिंग के काम के लिए आ सकता है साथ ही साथ content creation के भी काम आ सकता है जैसा कि इस समय मैं कर रहा हूँ फिलाल मैं दूसरा माइक युच कर रहा हूँ, इसको उम लोग टेश्ट आउट करेंगे, इसको देखेंगे ताकि आपको डिफरेंसेज भी पता चले कि इसमें क्या डिफरेंस है और बाकि सारे माइक में जो की महंगे शस्ते जो भी आते है उन में क्या डिफरेंस आपको देखने को मिल जाता है फटा फटा उनबॉक्सिंग के तरफ चलते हैं और देखते हैं इसमें आपको box content क्या-क्या देखने को मिल जाते हैं यह देख सकते हैं आप लोग ऐसा कुछ आपका बॉक्स देखने को मिलेगा सामने आपको आपको अपने माइक की फोटो देखने को मिल जागे और यहापे 2220 लिखा हुआ है आपको मुल्टीपल कलर्स की यहापे लाइट यह देखने को मिलने वाली है तो भी हम लोग चेक का जिसमें आपको सारी डिटेल्स लिखी हुई है कि क्या चीज कैसे काम करती है और कुछ सेटिंग्स अगर करनी है तो आप वहां से कर सकते हैं साथ ही आपको पीछे साइड आप उसके देखेंगे तो आपको यहापे वारंटी कार्ट देखने को मिल जाएगा यहापे आप नॉर्मल केबल्स भी अगर आपका टाइप सी फोन का भी है उससे भी आप इस माइक को चला पाएंगे और साथ यहापे आपको केबल भी अच्छा खासा लेंथ का देखने को मिल जाता है अट लास्ट आपको यहापे माइक देखने को मिलता है जो कि आप देख सकते हैं ऐस मुझे कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं होई कि मेटल क्यों नहीं दिया क्योंकि यार इसको लुक जो इसका है न वह देखने में जरूर से मेटल टाइप का लगता है वह भी काफी अच्छी बात है आपको लुक भी अच्छा प्रवाइड करता है और साथी साथ इसमें मजबू में लाइट वाइड भी जलती है मैं आपको जला के दिखाऊंगा और साथी साथ बात करें तो ऊपर एक म्यूट बटन जो कि टच सेंसिटिव है मतलब कि आप टच करके म्यूट कर सकते हैं वह भी काफी अच्छा मुझे लगा इसके आगे चलके हम वीडियो में बात करेंग और पीछे साइड आपको यहां पर anti-sports का यहां पर branding देखने को मिल जाता है अब वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं बता दू कि यह आप कोई भी बूम आम पर attach नहीं कर पाएंगा जुगार तो भाई हर जगा चलता है जुगार आप करके कुछ भी कर सकते हैं लेकि लिए भी कम जगह घेरता है या फिर आप अगर बूम आम पर लगाते हैं तो काफी यार स्पेस उकुपाई कर लेता है तो यह मैं बोलूंगा काफी अच्छा डिजाइन है वेल प्लैंड डिजाइन है और काफी कोई assets कोई इसमें problem भी नहीं है नेचे साइड में आप देख वो क्या आ रहा है तो काफी अच्छा बात है एक monitoring का feature मुझे बहुत ही importance लगता है अगर अब कोई content creator को आप समझ सकते हैं इसकी value क्या हो सकती है यह बहुत important एक feature बन जाता है हम लोग के लिए अब इसमें कुछ buttons के बारें बात कर लें तो काफी सारे buttons यार busy लग रहा है सामन सारे ऐसे को मिलते हैं कुछ colors क्या झेल इसमें आप को color का वיה घ्यूकत कर सकते हैं उसकी लगता हैं इसमें ऎफ़ वह कोкимиधियन लीवे इसमें अगर क्लिक करते तो आंप जैख कर यह अगर अगल करें संप्सा प्रण और और विबहां की सजा है तो कुछ करते हैं तो आतर आ यह नॉब तो यह अलिम्टेड गुमाते जो गुमता जाएगा यह तो इसी साब से देख लेना आप लोग की आपको कितना सेट करना है मैं अपना फिगर आउट कर लेता हूँ लेकिन इसमें तो आल्रेडी पहले सी हेटफोन मॉनिटरिंग है तो आप चेक कर सकते हो कि आपको कितना सेंस्टिविटी चाहिए उसके साब से एक बार सेट कर लो उसके बाद आपका काम हो जाएगा उसके जस्ट नीचे आपको एक वॉल्यूम का डायल देखने को मिलता है जो कि हेटफोन मॉनिटरिंग के समय यूज होता है जो भी हेटफोन में आपकी वॉल्यूम जा र परसंट पर करिये और कुछ भी बोलिया मजसी मजा करिये तो कावी यार एक यूनीक यार एक फीचर लगा मुझे कावी मजा भी आए अब फटवटी से करते हो और इस साउंड क्वालिटी को भी चेक कर लें तो आप मैंने इस माइक को क्नेक कर लिया है तो आप लोग सुन स नहीं की और बता दू मैं इसमें मैंने माइक को फूल पे कर दिया है मतलब कि सब कुछ कैच करने के लिए भी मैंने ओन कर दिया है आप अपने इसाब से एड़स्ट कर सकते हैं लिए मैं जान बुच कर रहा कि आपको बताना चाहता हूं कि इतना वी दीमिया कर मैं बोलू औ इतना distance है मगले आप game खेल लें ऐसे अपने keyboard रखा है mouse रखा है और आपका mic ऐसे कुछ दूरी पे है तो आप सोच सकते हैं कि आपको ऐसा कुछ audio सामने वाले को पहुचने वाला है अब बात करें कुछ features की तो यहां पर एक feature में आपको अभी तक नहीं बता था क्योंकि अब मै यह noise cancellation mode को on हो चुका है मतलब कि अब यह noise cancellation बहुत अच्छा करने वाला है जब मैं सांत रहूंगा तो noise को pick करना बंद कर देगा और अगर आप इसे on रखेंगे तो ऐसे यह आपको audio आने वाला है आप बताई मुझे comment section में आपको कौन सा अच्छा लगा noise cancellation कभी कभी ऐसे कट जैसा हो सकता है क्योंकि noise cancellation feature यह उसी तरह काम करता है बंद करता है थोड़ा तो मतलब आप नॉर्मल भी रख सकते हैं आप अपना noise cancellation on भी रख सकते हैं depending upon आपका situation कैसा है और लाइट है तो मिली सकते हैं जैसे कि आप मैं button दबाने वाला हूं तो आपको सुनाई देगा कि actual म आपको आवाज कैसी आती है जब आप किसी button को click करते हैं अब LED color को change करने के लिए button दबाते हैं अब आप सुन सकते हैं कि आपको audio कैसी आएगी मतलब कि जब आप button को click करेंगे तो यह कैसे sound करता है तो ऐसा कुछ आपको buttons आने वाले knob को मैं घुमा कर दिखाता हूं यह माइक का knob है यह limited गुमता है गुमता जाए गुमता जाए गुमता जाए तो ऐसा कुछ आपको audio आने वाला है अगर आप इस knob को गुमाते हो आप काडियाइट पोलर पैटन में क्या होता नहीं कि आपके सामने वाले जो voices है वो पिक होती है मतलब कि पीछे वाला noise जो है वो काफी कम आता है सामने वाला जो noise है वो काफी ठीक ठाक कैच करता है अगर काफी अच्छा है अगर आप keyboard यहां पर रखें और आपका mic सामने आ तो keyboard की noise कम आएगी फिलाल मैं blue switches रिशुस कर रहा हूं तो इसमें खड़गड़गड़गड़गड़गड़गड़गड़गड़गड़गड़गड़गड़गड़गड़गड़गड़गड अगर आपका बस membrane वाला keyboard है तो ऐसाच कोई problem नहीं होने वाली हो हर माइक में होता है मतलब कि हर माइक कैच करेगा ही करेगा कफी noisy करता है keyboard तो उसमें आप कुछ नहीं कर सकते और एक और feature मुझे बहुत अच्छा लगा यार गेम खेलते वक्त यार काफी efficient हो जाता है आपको यह mute हो गया तो इसलिए आपको यह feature और काफी efficient पढ़ने वाला है मुझे लगता है गेमर्स को तो यह feature काफी अच्छा लगेगा आप इसे माइक बटन को भी क्लिक करके मैंने का म्यूट कर सकते हैं एट दिन जाते जाते मैं एक ही चीज बोलना चाहूंगा कि काफी अच्छा है एक माइक मुझे लगा यह और ऐसे माइक को यार काफी आप ले सकते हैं ऐस सच कोई problem नहीं होने वाली और साथी साथ बोलूँगा कि यार looks काफी अच्छा दे दित सकते हैं साथी जात आप comment section भी बताईगा अगर आपको कोई और चीज पूछनी हो इसके बारे में और अगर आपको कोई वीडियो में suggestions देना है तो वो भी आप दे सकते हैं तो thank you so much आपको वीडियो देखने के लिए अगर अगर वीडियो अच्छा लगा है तो जरूर से जल्दी से लाइक कर दीजेए कर चैनल को सब्सक्राइब कर देए और मैं विल दावको नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए दुसो देखते रहे है टेकी नूर्स थांक यू सो मच आपका वीडियो तेक्मिटी